और Gulbarga के हर मुसलमान को इस issue पे खड़ा होना पड़ेगा। इस issue को जो कमरुल इस्लाम साहब ने शुरू की थी, ज़मीर अहमद साहब आप कहते हैं कि अल्लाह मंजे पूछेगा, जो परेशानी है उनके परेशानी को समझिए, अल्लाह ये भी सवाल आपसे पूछेगा। इमाम को सिर्फ और सिर्फ चार हजार रुपए दिए जा रहे हैं। ज़मीर तू वक्फ का मिनिस्टर था, तूने क्या किया? आपका जो जज्बा है मुअज़्ज़िन और इमामों के लिए दिखाइए। आज ये नौबत आई है जो पूरी कौम को लेकर चलने वाले हैं, उनके इलाज के लिए चंदा मांग के उनका इलाज किया जाता है। बहुत अफसोस होता है ऐसे वीडियो जब हमारे सामने आते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज एक अहम, एक नाजुक मसला आप लोगों के बीच में लेकर आया हूँ। इमाम और मुअज़्ज़िन, इनके जो परेशानियाँ हैं उसको देखते हुए ऑल Karnataka Imam-Aur-Muezzin एसोसिएशन ने मिलकर इनके तमाम मसलों को उजागर किया है, अवाम के सामने लाया है। जैसे कि इमामों का हदिया, मुअज़्ज़िन का हदिया 2012 में सबसे पहले Karnataka के अंदर ये मुहिम शुरू हुई कि इमाम और मुअज़्ज़िन को गवर्नमेंट के जानिब से हदिया दिया जाए। उसको शुरू करने वाले मरहूम शेर Karnataka क़मरुल इस्लाम साहब थे। आज 12 साल के बाद हमें अफसोस होता है कि जो मुहिम Karnataka से शुरू हुई थी वो आज पूरे हिंदुस्तान में लागू हो चुकी है। वहीं दिल्ली के अंदर इमाम को 18,000 का हदिया दिया जा रहा है और मुअज़्ज़िन को 14,000 का हदिया दिया जा रहा है। तेलंगाना में इससे ज़्यादा दिया जा रहा है। वहीं हमारे Karnataka में इमाम को सिर्फ़ और सिर्फ 4,000 रुपये दिए जा रहे हैं और मुअज़्ज़िन को 3,000 रुपये दिए जा रहे हैं। आज के दौर में आप लोग समझ सकते हैं कि 3-4 हज़ार में कैसे घर में गुजारा होगा, कैसे वो अपने नीड्स को पूरे करेंगे। इसी तरीके से ऑल Karnataka मुअज़्ज़िन इमाम एसोसिएशन ने ये डिमांड्स उनके रखे हैं कि तमाम इमाम और मुअज़्ज़िन के लिए Karnataka गवर्नमेंट एक एक प्लॉट मुहैया कराए उनके लिए, जैसे कि तेलंगाना में दिया गया है। ये उनका हक है, उन्हें देना चाहिए। साथ ही साथ मुअज़्ज़िन इमाम और मुअज़्ज़िन का अगर इंतकाल होता है तो उनके फैमिली के लिए, इमाम और मुअज़्ज़िन के बेवाओं के लिए एक वजीफ़ा मुकर्रर किया जाना चाहिए ताकि उनके बाद उनके फैमिली आराम से गुजारा कर सके। वहीं उनके बच्चों के लिए स्पेशल स्कॉलरशिप देना चाहिए उनके एजुकेशन के लिए। आज हम देखते हैं लोग अपने बच्चियां की शादी इमाम और मुअज़्ज़िन से करने से कतरा रहे हैं। इसकी वजह यह है कि उनकी तंग कमाई, उनकी तंग कमाई को देखते हुए इस तरीके के चीज़ हमारे माशरे में हमें देखने को मिल रहे हैं। ये बहुत नाजुक मामला है। इसके ऊपर जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, आपके अगर दोस्त इमाम है, मुअज़्ज़िन है, तो उन तक इस वीडियो को पहुंचाइए। और Karnataka के अंदर जितने भी मुअज़्ज़िन और इमाम एसोसिएशन काम कर रहे हैं उनसे आप जुड़िए। ये आपके मसले उठा रहे हैं, उनसे जुड़ के उनकी ताकत बनी है। Gulbarga के तमाम इमाम और मुअज़्ज़िन से गुजारिश करता हूँ कि आप इनसे जुड़िए, इनकी ताकत बनी है, ये आप लोगों की आवाज़ उठा रहे हैं। और कुछ भी मसला इमाम और मुअज़्ज़िन का हो तो मुझे अपना छोटा भाई समझ के याद कीजिए, मैं भी आप लोगों के बीच में खड़ा हूँ। और Gulbarga के हर मुसलमान को इस issue पे खड़ा होना पड़ेगा, होना पड़ेगा, क्योंकि हम ये भी देख रहे हैं कि हमारे बच्चों को इमाम और मुअज़्ज़िन बनाने के लिए माँ बाप भी सोच रहे हैं कि इसको बनाने के बाद आगे इसकी लाइफ में क्या होगा, ये कैसे गुजारा करेगा। इतनी बड़ी महंगाई में जो हम जुम्मा के दिन जो पांच टाइम मस्जिद में इमाम साहब हमारे लिए नमाज़ पढ़ाते हैं, मुअज़्ज़िन साहब हय्या अस्सलाह हय्या अल फलाह के नारे लगाते हैं, आओ कामयाबी की तरफ बोल के हमें बुलाते हैं, हम जुम्मा के दिन जाते हैं, जब भी हम नमाज़ को जाते हैं, ख़ासकर जुम्मा के दिन जब हमारे सामने थैलियाँ और डब्बे लेके आया जाता है तो हम वहाँ पे दस रुपये बीस रुपये डालते हैं। इस बात पे भी गौर व फिक्र हमें करना है। आज हमारे एक मोबाइल का रिचार्ज 900 से हज़ार रुपये हुआ है और हम जिसमें पांच टाइम हमें लाइट दी जाती है, फैन दिया जाता है, ठंडे के लिए कई जगह पे कूलर्स हैं, एसी है, हमें वज़ू के लिए पानी दिया जाता है, ये सारे सहूलत हमारे लिए कालीन बिछाई जाती है, हमारे लिए टोपी का इंतज़ाम किया जाता है, कुरान मजीद रखी जाती है, हर चीज़ की हमारी फैसिलिटी देने के बाद हम रिटर्न में क्या दे रहे हैं, अल्लाह के घर को हम रिटर्न में क्या दे रहे हैं। मैं Karnataka के वक्फ मिनिस्टर से भी कहना चाहता हूँ, ज़मीर अहमद साहब, आप कहते हैं कि अल्लाह मुझे पूछेगा, अल्लाह मुझे पूछेगा कि मैं कि मैं वक्फ का मिनिस्टर था, ज़मीर तू वक्फ का मिनिस्टर था, तूने क्या किया? इस मसले पे आवाज़ उठाइए ज़मीर अहमद साहब, आपका जो जज्बा है मुअज़्ज़िन और इमामों के लिए दिखाइए, दिखाइए। इन लोगों के दिलों में कुरान है, कुरान मजीद ये अपने दिलों में लेकर चलते हैं। इनकी जो परेशानी है उनके परेशानी को समझिए। अल्लाह ये भी सवाल आपसे पूछेगा। मैं इस वीडियो के माध्यम से आपसे भी गुजारिश करता हूं कि आप इस मसले को गौर व फिक्र करें, इस मसले को जल्द से जल्द हल करने की कोशिश करें, क्योंकि हमारे सामने जब इमाम साहब बीमार होते हैं, मुअज़्ज़िन साहब बीमार होते हैं, जब उन्हें हॉस्पिटल लेके जाया जाता है तो हम देखते हैं उनके इलाज के लिए चंदा मांगा जाता है। आज ये नौबत आई है जो पूरी कौम को लेकर चलने वाले हैं उनके इलाज के लिए चंदा मांग के उनका इलाज किया जाता है। बहुत बहुत अफसोस होता है ऐसे वीडियो जब हमारे सामने आते हैं। आप बहुत खैरात करते हैं, आप बहुत बड़े दिल के हैं, बहुत पैसा लुटाते हैं। आप इस issue को उठाइए, आप इस issue को उठाइए, इस issue को जो कमरुल इस्लाम साहब ने शुरू की थी इसको मंजिल तक आप पहुंचाइए। मैं फिर एक बार तमाम लोगों से गुजारिश करता हूं, ऑल Karnataka Imam Aur Muazzin ऑर्गेनाइजेशन के लोगों से जुड़िए, अपने हक के लिए लड़िए। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर।